So before I start this video, एक मिनट आप जरा यहां पर देखिए। अगर आज आप गूगल डॉट कॉम खरीदना चाहते हैं तो एक Domain की कीमत कितनी हो सकती है, आप यहां पर खुद ही देख लीजिए। ये डॉलर्स में रेट लिखा हुआ है, आप इंडियन करेंसी में कैलकुलेट करके नीचे कमेंट कर दीजिएगा। लोगों को भी हैरानी होगी कि एक Domain की कीमत इतनी ज़्यादा हो सकती है। अब ये आपने कीमत देख ली, वेरी गुड। मैं आपके सामने एक Domain ओपन करके दिखाना चाहता हूं। वैसे मैंने किया हुआ है बट मैं दोबारा कर देता हूं आपके लिए। Google dot com dot A R, A R for Argentina. अभी मैं खोलूंगा और ये गूगल की वेबसाइट खुलेगी। आपको लग रहा होगा सर इसमें क्या बड़ी बात है, बड़ा बड़ी बात है। आपने गूगल डॉट कॉम की वर्थ देख ली कि उसकी वर्थ क्या है। अब जरा ये देखिए, आपने ये पहले भी सुना होगा कि एक there was a person called sanmay ved, और सन्मय ने गूगल डॉट कॉम को एक मिनट के लिए खरीद लिया था, बट एक मिनट के बाद उसकी ट्रांजैक्शन को कैंसिल कर दिया गया, उसके पैसे रिटर्न कर दिए गए। कितने डॉलर का खरीदा था? बारह डॉलर का। बट गूगल ने उसे अप्रॉक्सीमेटली यहां पर आप देख सकते हैं छह हजार से ज्यादा डॉलर दिए, तकरीबन चार लाख रुपए, कि भैया आपने Domain खरीद लिया था बट फिर भी हम आपको एक तरीके से पैसे दे रहे हैं। बट सन्मय ने क्या किया, ये पूरा का पूरा पैसा डोनेट कर दिया आर्ट ऑफ लिविंग को। अब जैसे ही सन्मय के बारे में पता लगा गूगल को कि उसने पैसा डोनेट कर दिया, गूगल ने वो अमाउंट का डबल कर दिया। अब आपको भी लग रहा होगा सर कितनी बड़ी बात है, हम भी कभी गूगल डॉट कॉम खरीदते, बट ऐसा सर बार बार थोड़ी होता है। एक बार by mistake Google dot com दिख गया, ऑन सेल अवेलेबल दिख गया और किसी ने खरीद लिया, और ये तो दो हज़ार पंद्रह की बात है, बट अब दो हज़ार इक्कीस में तो दोबारा हो नहीं सकता। But the answer is no. Just see this, let me show you, there are some articles, there are other articles also. ये दो हज़ार पंद्रह सोलह में बहुत सारे पब्लिश हो चुके हैं, बट अभी मैं कोई आर्टिकल आपके सामने खोल ही देता हूँ। Just give it a while, just see this. ये बी बी सी डॉट कॉम का है। ज़रा देखिए, अर्जेंटीना के एक आदमी ने गूगल डॉट कॉम खरीद लिया अर्जेंटीना का। तो अर्जेंटीना का जो Domain है वो एक पर्सन ने खरीद लिया, and this was that person. यहाँ पे नाम भी लिखा है nicolas kurona. Corona. <laughs> Anyways, so this man purchased google dot com dot A R. और ये कैसे हो रहा है, इसकी इतनी ज़्यादा कीमत क्या है? आप गूगल वहाँ पे चल रहा है, मतलब गूगल ने इसे दोबारा ले लिया। अब गूगल ने क्या कॉम्पनसेशन दिया है, you can search about it, but the thing is he actually purchase. देखिए इसने अपनी परचेज रिसीट भी डाल रखी है गूगल डॉट कॉम डॉट ए आर। अब मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ उसे समझिए। देखो होता क्या है, आज की डेट में बिजनेस जो है वो ऑनलाइन शिफ्ट हो गए हैं। अब गूगल तो एक बहुत बड़ा सर्च इंजन है, you already know. Every business needs online presence. हर बिजनेस को ऑनलाइन प्रेजेंस चाहिए। और मैं आपको ये अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। व्हाट हैपेंड विद मी, मैं अपने फ्रेंड के साथ बैठा था और हमने एक बिजनेस शुरू किया था, ये कुछ साल पहले की बात है। तो हम साथ में बिजनेस कर रहे थे।
मैंने उसकी अकाउंट से एक Domain परचेज किया जिस नाम से हमें बिजनेस करना था। तो अब मैंने एक Domain परचेज कर लिया उसके अकाउंट से, हज़ार रुपए के आसपास की कोई चार्जेस वगैरह थे, उसने पे कर दिया। अब उसने पे कर दिया, फिर उसने Hosting भी ले ली, उसने आठ दस हज़ार रुपये लगा के Hosting भी ले ली, कोई फर्क नहीं पड़ता, बाद में साफ कर लेते। अब उसने Hosting ले ली, उसने Domain ले लिया। अब कुछ टाइम के बाद हमारी कोई बात मनी नहीं, मतलब हमारी एडजस्टमेंट नहीं बनी, तो हमने कहा ठीक है मैं ये बिजनेस करूंगा, और उसने बोला मैं ये बिजनेस नहीं करूंगा। तो बिजनेस किसे करना था? मैंने करना था। पर अब मैंने बोला है Domain तो मैं यूज़ करना चाहता हूँ, तो मुझे इसके राइट्स दे दे, या मुझे चल अपना अकाउंट का ही आईडी पासवर्ड दे दे। उसने कहा मैं Domain नहीं दूंगा, Domain तो मेरा है। उसने क्या बोला, Domain मेरा है, मैंने Domain खरीदा था, domain belongs to me, and he was right. मैंने कहा भाई ट्रांसफर कर दे मुझे, पैसे ज़्यादा ले ले, ट्रांसफर कर दे। कह रहे नहीं मैं नहीं दूंगा, ये Domain बहुत इंपॉर्टेंट है, ये Domain मैं नहीं दूंगा, इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। तो हमने Domain ले लिया, बट उसकी नीयत ही बदल गई जब उसे पता लगा कि उस Domain की वैल्यू बहुत ज़्यादा थी। अब ये जो Domain वाला बिजनेस है ये एक अलग ही लेवल का बिजनेस है, but just understand this, there are a lot of people I know जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे domains खरीद के रखे हुए हैं और पाँच पाँच दस दस साल से, हम मैं बोलता हूँ लोग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, मैं आपको बोलता हूँ लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं, गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं, भैया लोग domains में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। पाँच पाँच दस दस साल से ऐसे ऐसे domains अपने पास रखे हुए हैं कि जिन्हें पता है कि इसकी डिमांड आएगी, ऐसे नेम्स हैं जिसके ऊपर जो बिजनेस है कोई ना कोई आएगा और डिमांड करेगा। और ये बिजनेस को ऑनलाइन प्रेजेंस चाहिए एक अलग बात है, बट ये Domain सेल करने वाला भी बिजनेस आज की डेट में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। एक्चुअल में Domain के ओनर्स को कांटेक्ट किया जाता है कंपनीज के थ्रू, और वो आपसे पूछते हैं कि आप कितने में Domain दोगे। जस्ट आप सोच के देखो, आज simple O L X dot com है, कितना छोटा ये डॉट कॉम है, थ्री वर्ड का डॉट कॉम है। तो ये सिर्फ एक नाम की कीमत आज करोड़ों में है। किसी ने अगर हाउसिंग डॉट कॉम खरीद के रखा हुआ होता आज से दस साल पहले, तो किसी भी स्टॉक, किसी भी रियल एस्टेट से बहुत ज्यादा प्राइसिंग हो जाती सिर्फ एक Domain की। तो Domain आप कैसे सर्च कर सकते हो, domains कैसे अवेलेबल होते हैं, ये भी सीखना आज की डेट में बहुत जरूरी है। अब आप कोई भी बिजनेस करो, पहले तो उसे ऑनलाइन लेके जाना जरूरी है, क्योंकि ऑनलाइन लोग बहुत ज्यादा हैं। मैं इसे पहले भी बता चुका हूं, बट मैं आपके लिए रिपीट कर देता हूं। आज हर बिजनेस को कस्टमर्स चाहिए। अगर एक दुकान एक मॉल में खुली है, मॉल में लोग आएंगे तभी वो दुकान चलेगी, बट इंटरनेट पे ऐसा नहीं है। मॉल में लोग ज़्यादा हैं या लोग इंटरनेट पे ज़्यादा हैं? द आंसर इज इंटरनेट पे ज़्यादा है। तो इंटरनेट पे प्रेजेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। अब मैं आपको जल्दी से एक शॉर्टकट दे रहा हूँ, ये शॉर्टकट आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा, and you can actually just research it at your home, अपने आप देखो। आप गूगल पे जाके लिखिए लीन Domain. अब मैं लीन Domain क्यों बता रहा हूं, हम किसी Domain परचेज साइट पे क्यों नहीं जा रहे, क्योंकि आपको जिस भी बिजनेस से रिलेटेड Domain चाहिए आपको पता भी तो होना चाहिए वो अवेलेबल है नहीं है। तो ये लीन Domain सर्च आपके लिए काम कर देगा। लीन Domain सर्च पे जाइए और आपका जो भी बिजनेस है, जो भी नाम आपको लगता है कि भाई, अब मान लीजिए आपका नाम है राहुल शर्मा। अब राहुल शर्मा एक बहुत कॉमन नेम है, आपको नहीं मिलेगा। राहुल शर्मा डॉट कॉम आपको नहीं मिलेगा, किसी ना किसी ने लिया हुआ है, हमें भी समझ आ रहा है। बट अब हमें राहुल शर्मा नाम से क्या मिल सकता है, जस्ट इमेजिन। अब यहां पे हम सर्च कर लेते हैं, सॉरी मैंने जैन लिख दिया, so Rahul Jain is my friend, तो मैंने वो लिख दिया। अब राहुल शर्मा लिख देते हैं। अब राहुल शर्मा मैं जैसे ही सर्च करूंगा तो राहुल शर्मा नाम से जितने भी domains होंगे यहाँ पे मेरे सामने आ जाएंगे, जितने भी अवेलेबल होंगे। सो ये वेबसाइट मेरे लिए काम कर देगी। अब सपोज राहुल शर्मा ऑनलाइन अवेलेबल है, माय राहुल शर्मा अवेलेबल है, राहुल शर्मा वेब अवेलेबल है, राहुल शर्मा मीडिया अवेलेबल है, तो मुझे राहुल शर्मा के नाम से क्या चाहिए वो यहाँ पे मिल जाएगा। अब सपोज करो विराट कोहली डॉट कॉम आपको नहीं मिलने वाला, वी ऑलरेडी नो ये आपको नहीं मिलने वाला, या आपको M S Dhoni dot com नहीं मिलने वाला। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ करना था तो आपको Domain कैसे पता लगेगा? जस्ट लीन Domain पे जाओ ना, आप लिख दो विराट कोहली। आपने विराट कोहली लिखा तो विराट कोहली के नाम से रिलेटेड जितने भी domains होंगे आपके सामने सर्च होके आ जाएंगे कि ये ये अवेलेबल है, Virat Kohli blog, my Virat Kohli, Virat Kohli world. So whatever the domains जो अवेलेबल है, Virat Kohli app. Now just think about what people search about Virat Kohli, and if you have that domain, आज नहीं तो कल पीपल विल कॉन्टैक्ट यू कि Domain हमें दे दो। It is a promising business. But ये मैं आपको बता रहा हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए भी सर्च कर सकते हो। अब मान लो मुझे अपने लिए एक वेबसाइट लेनी है, एग्जांपल देता हूं, और मेरा अपना कोई बिजनेस है। अब उस बिजनेस का नाम रियल स्टेट से होता है, रियल स्टेट से रिलेटेड है मेरा कोई बिजनेस, तो अब भैया रियल स्टेट डॉट कॉम तो मुझे मिलेगा नहीं, तो मुझे रियल स्टेट से रिलेटेड अगर Domain चाहिए, so I will just search about it, यार कौन कौन से domains अवेलेबल हैं, एंड दे विल अपीयर कि भाई यहाँ पे यूथ रियल स्टेट है, रियल स्टेट वोट है, रियल स्टेट स्माइल है, क्योंकि real estate is a very heavy keyword. ये इसका कोई बढ़िया डॉट कॉम मिलना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है इसका अच्छा Domain मिलना। सो हमें ढूंढना पड़ेगा। एंड एग्जैक्टली अगर आप यहाँ पर देखो, so there are so many names, so many names. तो आपको इसमें से जो नाम पसंद आता है आपके बिजनेस से रिलेटेड आप सर्च कर सकते हो। अगर आप एक डिजिटल मार्केटर हो तो आप ये अपने क्लाइंट्स के लिए भी सर्च कर सकते हो। और अगर आपका खुद का बिजनेस है, आपके फादर का बिजनेस है, तो उसे ऑनलाइन लेके जाओ। अब ऑनलाइन लेके जाने के लिए बड़ा प्रोसेस सिंपल है। प्रोसेस इज कि सबसे पहले आपको एक Domain लेना होता है।
जब आप एक Domain ले लेते हो तो domain domain is like your name online, आपका नाम क्या है, बट वो शुरू कहाँ पे होगा? मतलब आपको एक दुकान खोलनी है, नाम सिलेक्ट हो गया, बट दुकान की जगह, जगह को बोलते हैं हम Hosting. अब ये Hosting क्या होती है ये भी मैं आपको बता देता हूं। देखो आज की डेट में आपकी जो भी वेबसाइट होगा, जो भी डेटा होगा, वो कहाँ पे स्टोर होगा, उसे एक जगह चाहिए और इंटरनेट पे चाहिए कि कोई भी उसे एक्सेस करे तो तुरंत खुल जाए। तो ये Hosting होती है सर्वर के ऊपर। अब सर्वर कुछ नहीं होता, ये सर्वर लोगों को बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है। Server is simply a computer. आप अपने घर पे भी एक कंप्यूटर लेकर आते हो, उसे इंटरनेट से कनेक्ट करते हो तो आप उसे भी सर्वर बना सकते हो। बट अब सर्वर की कॉन्फ़िगरेशन, सर्वर की स्पीड अच्छी होनी चाहिए, आपके इंटरनेट की स्पीड अच्छी होनी चाहिए। घर पे कंप्यूटर चलाओगे तो बिजली भी लगेगी, कंप्यूटर खरीद के लाओगे तो ये मान लो पचास हज़ार का, एक लाख रुपए का कंप्यूटर आएगा आपका। और जो सर्वर वाले कंप्यूटर होते हैं वो सुपर फास्ट होते हैं तो और महंगे आते हैं। फिर उनकी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन, फिर उसको इंटरनेट देना है, उसका खर्चा, तो ये खर्चा होता है Hosting का। बट आप जब तक Hosting नहीं खरीदते आप Domain चला ही नहीं सकते, Domain रन ही नहीं होगा, मतलब दुकान कैसे चलेगी, जगह ही नहीं होगी तो। तो ये आपको दो चीजें चाहिए होती हैं। जब आपकी Domain प्लस Hosting मिल जाती है तो आपकी बनती है वेबसाइट। और अब आप वेबसाइट पे कुछ भी करना चाहते हो, आप ब्लॉग शुरू करना चाहते हो, आप अपनी ई कॉमर्स वेबसाइट शुरू करना चाहते हो, आप कुछ भी एजुकेशनल वेबसाइट शुरू करना चाहते हो, रियल एस्टेट से रिलेटेड वेबसाइट शुरू करना चाहते हो, so people have different kind of websites. But अब ये दो चीजें जब मिल जाती हैं तो आपकी एक वेबसाइट बन जाती है। आज इस वीडियो में मैं आपको एग्जैक्टली दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपनी Hosting परचेज करते हो और कहां पे आपको सबसे सस्ती Hosting मिलेगी। सो, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है hostinger डॉट कॉम ने। And now I will give you a real demo, एक लाइव डेमो दिखाऊंगा कि how you will purchase your hosting. देखो मेरे पास मल्टीपल वेबसाइट्स हैं और वो वेबसाइट्स मतलब मेरे पास मल्टीपल domains हैं, वो domains होस्ट होने के लिए I also need a hosting और ये ऑनलाइन होना बहुत जरूरी है। सो, आपका भी फायदा कैसे होगा, आपको सबसे सस्ती Hosting कैसे मिलेगी। Now we see the real demo right now.
So to purchase our hosting हम hostinger डॉट इन पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम सिंपली स्टार्ट नाउ पे क्लिक करने वाले हैं। अब यहाँ पे देखिए स्टार्ट नाउ के नीचे क्या लिखा है, thirty day money back guarantee. इसका मतलब क्या है कि अगर आप इनकी सर्विसेज से सेटिस्फाइड नहीं है तीस दिन के अंदर तो आपको ये मनी बैक गारंटी भी दे रहे हैं। अब यहाँ पे आप सिंपली स्टार्ट नाउ पे क्लिक कीजिए एंड you will see कि डिफरेंट डिफरेंट Hosting पैकेजेस हैं इनके पास। अब यहाँ पे एक सिंगल वेब Hosting पैकेज है जो seventy nine rupees per month पे है, प्रीमियम वेब Hosting पैकेज है one seventy nine rupees per month पे है और बिजनेस वेब Hosting पैकेज है जो two seventy nine rupees per month पे है। अब let me tell you, Hostinger से पहले हम अपनी जो होस्टिंग्स एंड domains ले रहे थे वो हम godaddy से ले रहे थे, बट मुझे बाद में पता लगा कि GoDaddy is far more expensive. देखिए मैं अगर godaddy पे जाता हूँ, आप भी इस तरीके से जा सकते हो। आप Hosting पे जाइए, वेब Hosting पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर भी आप देखेंगे कि ये आपसे वेब Hosting के लिए चार्जेस ले रहे हैं। अब यहाँ पर आप दो चीज़ें देखिएगा, एक तो प्राइस और दूसरा यहाँ पे थ्री इयर्स टर्म है, मतलब आप तीन साल के लिए लेते हो तो आपको ये प्राइस पड़ेगा, अदरवाइज आपको एक्सपेंसिव पड़ता है। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे सिंगल वेबसाइट वाला हटा दीजिए, सिंगल वेबसाइट वाले पे हमारा फ़ायदा नहीं है क्योंकि आपको हर वेबसाइट के लिए अलग से hosting लेनी पड़ती है। अगर आप अनलिमिटेड वाला देखो तो यहाँ पे आपको एस एस एल फ्री नहीं मिल रहा। अब एस एस एल क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे एस एस एल जो मिल रहा है ये वन ईयर के लिए मिल रहा है, but it is far more expensive. अगर आप एक सिमिलर hosting कंपेयर करते हो जो कि आप hostinger पे देखते हो, तो आप देखोगे two seventy nine rupees per month पे आपको इनकी जो बिजनेस वेब hosting है वो मिल रही है। अभी मुझे खुद भी hosting चाहिए तो मैं लेने भी वाला हूँ, बट उससे पहले एक बार देख लेते हैं कि क्या क्या आपको ऑफर कर रहे हैं। सिंगल वेबसाइट hosting जो है hostinger की seventy nine rupees per month के हिसाब से चार्ज कर रहे हैं। अब देखिए सिंगल वेब hosting का मतलब क्या है, आपने एक वेबसाइट के लिए hosting ली, अब आपने कल को एक और वेबसाइट बनाई फिर से hosting लोगे, तो जितनी बार वेबसाइट बनाओगे उतनी बार hosting लेते रहोगे। तो उससे बेटर है कि आप एक बार एक ऐसी hosting ले लो जिसमें आप कम से कम दस, बीस या उससे भी ज़्यादा आप वेबसाइट्स को होस्ट कर सको। इससे ज़्यादा कोई वेबसाइट बनाता नहीं है। तो यहाँ पे हंड्रेड तक वेबसाइट्स के लिए आपको hosting दे रहे हैं। अब यहाँ पे एस एस डी स्टोरेज का मतलब क्या है? एस एस डी का मतलब है सुपर फास्ट। आपकी वेबसाइट पे आप कुछ भी स्टोर करोगे तो बहुत तेज़ी से लोड होगा, लोडिंग टाइम बहुत कम हो जाएगा आपकी वेबसाइट का, जिससे एस ई ओ भी इंप्रूव होता है। अब यहाँ पे दस हज़ार मंथली विजिट्स दे रहे हैं, पच्चीस हज़ार, एक लाख मंथली विजिट्स दे रहे हैं, फ्री ईमेल दे रहे हैं। अब ईमेल का मतलब क्या है, मान लीजिए मेरे यहाँ पे Domain है कोर्सिडीज डॉट कॉम। अब मुझे एक वेबसाइट बनानी है जिसका नाम हो सकता है info at the rate Corsidies dot com. तो ये जो मेरी वेबसाइट के साथ मैंने अपनी एक ईमेल आईडी बनाई, इससे पहले मुझे गूगल से सर्विसेज लेनी पड़ती थी। अब यहाँ पे ये आपको फ्री दे रहे हैं, इसके साथ साथ एस एस एल फ्री दे रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे एस एस एल लिखा हुआ है, एट फिफ्टी फाइव का इनका एस एस एल है। यहाँ पर देखिए जो godaddy है ये इसी एस एस एल के चार हज़ार से ऊपर चार्ज करता है और ये एक साल के लिए फ्री दे रहा है और ये लाइफ टाइम फ्री दे रहे हैं। एस एस एल का मतलब क्या है कि जैसे आप मान लीजिए गूगल डॉट कॉम पे जाते हैं, यहाँ पे आप देखते हैं H T T P S. Similarly अगर आप कोर्सिडीज पे आते हो आप देखते हो H T T P S, तो ये एस का मतलब है सिक्योर्ड। अब यहाँ पे आपको ये फ्री मिल रहा है, इसके साथ साथ आपको एक Domain फ्री मिल रहा है। अब Domain की क्या इंपॉर्टेंस है आपको ऑलरेडी पता है, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है और बहुत सारे और भी फीचर्स हैं। अब यहाँ पे आप जो आपको ठीक लगता है आप वो ले सकते हैं और thirty days money back guarantee है तो कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे मुझे खुद के लिए भी hosting चाहिए, मैं ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही मैं ऐड टू कार्ट पे क्लिक करूँगा ये मुझे अलग-अलग मंथ्स के लिए दिखाने लग जाएंगे कि कौन से मंथ के लिए मुझे आ, क्या प्राइसिंग पड़ेगा। अगर मैं एक पैकेज ले रहा हूँ इनका मान लीजिए दो साल का या तीन साल का, तो मुझे सस्ता पड़ेगा कंपैरेटिवली अगर मैं एक महीने के लिए जा रहा हूँ तो। अब यहाँ पे इनका आ गया कि ये मुझसे जो चार्ज कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे एग्जैक्टली जैसे मैंने बताया आपको कि आप ट्वेल्व मंथ्स के लिए ले सकते हो, ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए ले सकते हो, फोर्टी एट मंथ्स के लिए ले सकते हो। अब सिमिलरली अगर आप यही चीज़ को कंपैरिजन करो, अब मैं अगर दो साल के ऊपर जाता हूँ तो मुझे ये तीन सौ पंद्रह रुपये पर महीने के हिसाब से पड़ रहा है, पर मंथ के हिसाब से। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मेरे से चार्ज कर रहे हैं। अब यहीं पे मैं इस hosting को भी आपके सामने कंपेयर करके दिखा देता हूँ सो that आपके साथ ठगी ना हो।
तो अगर आप यहाँ पे बारह महीने का लेते हो तो यहाँ पे आपको eleven thousand nine eight eight आ रहा है और यहाँ पे आपको एट नाइन टू एट आ रहा है। अब ये पूछ रहा है आपसे discount, let me see we have already applied a discount coupon और not. Yes, we have applied a discount coupon, मैंने लगा दिया था, मैं आपके सामने लगा देता हूँ। OFFER7, this is a discount code what we have, जिससे हमें ये और भी ज़्यादा सस्ता पड़ेगा, इनफैक्ट आपको भी फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे हमारा ये OFFER7 यहाँ पे डिस्काउंट कोड लगा हुआ है, तो एट नाइन टू एट का हमें ये पड़ रहा है और यहाँ पे हमें ये सिमिलर चीज़ यहाँ पे बारह हज़ार की पड़ रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन हज़ार रुपये का डिफरेंस है। इसके साथ साथ एस एस एल आपको सर्टिफिकेट इंक्लूडेड है, वो भी लाइफ टाइम के लिए। क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन मिल रहा है, डेली बैकअप्स मिल रहे हैं और आपको देखो फ्री Domain भी मिल रहा है। अब आप Domain बाद में भी ले सकते हो, आप यहाँ पे सर्च करना चाहो तो कर भी सकते हो। अब हम चेकआउट करेंगे, यहाँ पे ये आपको बता रहा है कि आपने कितने पैसे सेव करे हैं। हम चेकआउट करेंगे। अब आप यहाँ पे देखते हो, जब आप चेकआउट पे जाते हो तो ये कहता है जी, इनफैक्ट देखिए यहाँ पे आप क्रिप्टो करेंसी से भी पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं अपने कार्ड से पेमेंट कर देता हूँ। Okay, I have the G S T number, तो मैं अपना जी एस टी नंबर भी डाल सकता हूँ। ऑलराइट, तो हमने यहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन डाल दी है। जी एस टी से बेनिफिट क्या होगा, जो ये मेरे से एडिशनल टैक्स ले रहे हैं ये मुझे क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि मैं अपने बिजनेस के लिए ले रहा हूँ तो इसका मुझे, अ, फ़ायदा मिल रहा है यहाँ पे। अगर आपके पास जी एस टी नंबर नहीं है तो दैट इज़ एन ऑप्शनल, अगर है तो आप डाल सकते हो। सो हम यहाँ पे गो टू द पेमेंट पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपके सामने ये ऐसा पेज खुल जाएगा। सो हम ओ टी पी डाल देंगे यहाँ पे। I already received the O T P, next. So यहाँ पे हमने पेमेंट कर दी है and we have successfully purchase the hosting and it will just show up. Alright, तो यहाँ से हम स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर सकते हैं। मैंने hosting ऑलरेडी ले ली है। तो अब ये पूछ रहा है कि आप क्या क्रिएट करना चाहते हो अगर आप फर्स्ट टाइम hosting ले रहे हो। So what do you want to create? आप एक ब्लॉग वेबसाइट क्रिएट करना चाहते हो, आप ई कॉमर्स क्रिएट करना चाहते हो, आप कोई ऑनलाइन सर्विस देना चाहते हो, whatever, if you want to select something you can definitely select. मैं ब्लॉग पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास ऑलरेडी एक फ्री Domain वाला ऑप्शन था, मैंने बोला था हम बाद में ले सकते हैं।
अब जैसे आपने देखा लाइव डेमो में ही देख लिया कि कैसे आप hosting परचेज करते हो और hosting के साथ आपको Domain भी फ्री मिल रहा है। एसएसएल की क्या इंपॉर्टेंस है ये भी आपको समझ आ गया। सो आप hostinger डॉट कॉम पे जाके आप अपनी hosting परचेज कर सकते हो। Domain आप लीन Domain पे सर्च करो, hostinger के साथ जाके ले लो, फ्री में मिल रहा है। इसके साथ साथ एक, अ, Coupon Code इन्होंने दिया हुआ है OFFER7, तो आप उसे अप्लाई कर सकते हो जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा एंड डिस्काउंट आपको मिलता है, आपका फायदा है। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हो उन लोगों के साथ जिन्हें इंटरनेट वर्ल्ड के बारे में और ज़्यादा मतलब क्यूरोसिटी है, जानना चाहते हैं hosting कैसे लेते हैं, Domain कैसे लेते हैं, या वो अपना ऑनलाइन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। So they will get to know about it. Just share this video, like कर सकते हैं अपना प्यार देने के लिए। कुछ सवाल है आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं and I will see you in the next video. Till that time YouTube पे वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब करो, फेसबुक पे देख रहे हो आप फॉलो करो एंड GoSelfMade.